Hello students, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन। My self Laxman Singh Rao. हम जैसा कि पढ़ रहे थे The Hope Poem, आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और I hope so आपको समझ में आ रहा होगा। और हम किस प्रकार से आगे इस पोएम के अंतर्गत आगे बढ़ रहे हैं, ये पार्ट टू के अंतर्गत फर्स्ट में हमने इसको एक्सप्लेन किया। अब इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनते हैं उसको लेकर के हम चर्चा करेंगे। The Hope Poem जो The Hope by Rajan Agrawal, जिसके बारे में हमने कल इसको पढ़ा था। अब देखिए कि किस प्रकार से इसमें प्रश्न बनते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न उसको लेकर के और प्रश्न का उत्तर कैसे देना है उसको लेकर के हम चर्चा करेंगे। देखिए सभी इधर ध्यान दें। देखिए पहले तो मैं आ जाता हूं जो दो वर्ड मैंने पूछे थे उसको लेकर के। एक मैंने आपको पूछा था, हिंदी इंग्लिश दोनों की बात करते हैं, संस्कार उसको लेकर के, इसके लिए सैक्रेनिज्म और ऑर्डिनेशन, ये दो वर्ड है। और अमृत शब्द था जिसको नेक्टर अथवा एम्ब्रोसिया कहते हैं। इसके अलावा हिंदी का जो वर्ड मैंने उसके अंतर्गत पूछा था कि क्राई मीन्स उसका वीप, रोना, और दूसरा जो था पट्रियोटिज्म, पट्रियोटिज्म मीन्स देशभक्ति, राष्ट्रभक्ति। ये तो वर्ड हुए जो ये वो वर्ड्स है जिनके बारे में मैंने पूछा था। और आज जो जैसे ही हम लास्ट में आएंगे उस समय आपको और भी वर्ड्स है वो पूछूंगा, उसके आप मीनिंग बताने की कोशिश करें। अब हम आते हैं, चर्चा करते हैं। देखिए पहला जो हमारा क्वेश्चन बन रहा है, what does hope kill. सामान्य से प्रश्न है, बहुत इतना हार्ड एंड फास्ट कुछ नहीं, लेकिन थोड़ा ध्यान देने की जरूर आवश्यकता है, पूर्ण ध्यान से। और आपस में जब भी आप चर्चा भी करें तो उसमें अपने सब्जेक्ट रिलेटेड जो टॉपिक चल रहा है उसको लेकर के हम चर्चा करें, उसके बारे में प्रश्न पूछें। देखिए what does hope किल, तो आंसर क्या होगा, hope kills, अब यहाँ किल्स क्यों आया? क्योंकि यहाँ डज है। Hope kills negativity inside us. Hope क्या करती है? हमारे अंदर जो भी नकारात्मकता है, कौन सी, जो नेगेटिव थॉट्स, इट किल्स और रिमूव्स, किल्स और removes negative thoughts, negative thoughts and ideas. जो भी ऐसे विचार, उनको ऐसे नकारात्मकता से भरे हुए जो भी नेगेटिविटी को लेकर के ऐसे विचार होते हैं, उसको मारने का, हटाने का, मिटाने का काम करती है hope. Second is how do life's thoroughfares appear. जीवन के जो रास्ते हैं कैसे अपीयर होते हैं। देखिए इसमें सकारात्मक जवाब देना है। लाइफ्स, ध्यान दें, लाइफ्स थोरोफेयर्स होते हैं आम रास्ते, life's thoroughfares appear through, through means through, hope and positivity. Hope enlightens gloomy ways of life. ध्यान दें, life's thoroughfares appear through hope. एक तो आशा के माध्यम से जीवन के रास्ते हमारे को दिखते हैं और पॉजिटिविटी के माध्यम से दिखते हैं। Hope enlightens gloomy ways of life. और आशा क्या करती है? हमारे जीवन के ऐसे अंधकारमय, उदासीनता से, दुखों से भरे हुए रास्तों को प्रकाशित करने का काम, उसमें सकारात्मकता लाने का काम ये होप करती है। आगे बढ़ते हैं हम, अगला प्रश्न है, देखिए, what does hope mean to the poets. जब हमने पोएम पढ़ी थी उस समय कवि का इससे क्या रिलेशन था, कवि ने इसको क्या बताया था, कवि ने होप को लेकर के क्या बात कही थी। To the poet hope means creation of soul, creation of soul. कवि के लिए होप क्या है? Rajan Agrawal ने क्या कहा था? To the poet hope means creation of soul, creation of soul, आत्मा का सृजन, आत्मा का एक प्रकार से सृजन है, निर्माण है, क्योंकि ये अंतरात्मा से जुड़ी हुई बात होती है। होप कोई वस्तु नहीं है, अंतर्मन की एक ऐसी पॉजिटिव थिंकिंग है, सोच है, सकारात्मकता है जो हमारे जीवन को which leads towards the success, जो कि क्या करती है, सफलता की ओर ले जाती है। From which day one is hopeful, कोई भी व्यक्ति अपनी जिंदगी में जब उस कब होपफुल होता है, फ्रॉम which day, कौन से दिन से, तो देखिए one is hopeful since the day one is born, कि कोई भी व्यक्ति जब उसका जन्म होता है उसी दिन से, जिस दिन व्यक्ति का जन्म होता है उसी दिन से जो होप है उसका एक प्रकार से वर्क, कार्य शुरू हो जाता है, क्योंकि जिंदगी में सकारात्मकता उसी दिन से जुड़ जाती है। बच्चे का, बच्ची का जो भी जन्म हुआ उसी दिन से फैमिली में बहुत प्रकार की आशाएं पल्लवित होने लगती है और हम अलग-अलग प्रकार की आशाएं रखते हैं, हर कोई परिवार जो भी हो, तो इस कारण से तो जीवन में होप का सबसे बड़ा रोल है। आगे बढ़ते हैं, देखिए प्रश्न जो भी है बहुत लंबे आंसर नहीं है इसमें और सामान्य से उत्तर है, लेकिन जैसे ही आप इसमें पूरा ध्यान देंगे आपको पूर्ण रूप से समझ में भी आएगा। What are the different names given to the hope, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि होप को कौन-कौन से नाम दिए गए हैं, डिफरेंट नेम्स दिए गए हैं, अलग-अलग लोगों ने इसको अलग-अलग नाम से पुकारा है। तो उसमें देखिए hope is given different names like, सबसे पहले हमने देखा था कि जब पोएम शुरू होते तो उसमें सबसे पहले इसको एक्सपेक्टेशन बोला गया, उम्मीद, किसी ने इसको एक्सपेक्टेशन बोला, किसी ने इसको फ्यूचर रेलिवेंस बोला, भविष्य की प्रासंगिकता, ठीक है, उम्मीद, भविष्य की प्रासंगिकता, और कवि ने बोला creation of soul, creation of soul and measure of benefaction, उपकार का मापक के रूप में भी इसको जाना गया। ये विशेष नाम जो इसमें आए हैं, प्राइम एक्सीलेंस भी बोला गया है, वो भी आप लिख सकते हैं। Hope is given different names like expectation, उम्मीद कहा गया है उसको, फ्यूचर रेलेवेंस, भविष्य की प्रासंगिकता, क्योंकि भविष्य से ये जुड़ी हुई होती है, चाहे वो नियर फ्यूचर हो या जो डिस्टेंट फ्यूचर हो, उससे जुड़ी हुई होती है। क्रिएशन ऑफ सोल और आत्मा का सृजन है, एंड मेजर ऑफ बेनिफिक्शन, उपकार का मापक के रूप में भी ये अलग डिफरेंट डिफरेंट नेम्स होप को दिए गए हैं। What are the major benefits of hope? Hope के क्या क्या फायदे? हम आशान्वित होते हैं तो उससे, तो जिंदगी में देखो आप जब भी होप रखते हैं तो चेहरे पे एक प्रकार से ग्लो रहता है, मन में उम्मीदें होती हैं, और जब भी कोई भी आप कार्य करते हैं अपने लाइफ से रिलेटेड, तो चाहे वो शॉपकीपिंग के अंतर्गत है, बिजनेस के अंतर्गत है, स्टडी में है, टीचिंग में है, इन एवरी फील्ड हम देखते हैं यदि व्यक्ति होप रखता है तो ऐसी स्थिति में पॉजिटिविटी आती है मन में, आगे बढ़ने को एक प्रकार से मन भी करता है और हम सकारात्मक प्रयास उसके लिए करते हैं। तो what are the major benefits of hope, तो इससे क्या-क्या फायदे हैं? There are many benefits of hope. It kills negativity. Hope क्या करती है? हमारे अंदर जो नकारात्मकता है, नेगेटिविटी इनसाइड अस, हमारे अंदर नकारात्मकता को मिटाती है। अच्छा, इट प्रोवाइड्स, ये क्या प्रदान करती है? एंथुसियाज्म, उत्साह प्रदान करती है हमारे को, एंड ग्लो, चेहरे पर चमक आती है। It enlightens the gloomy ways of life. It makes life go on. बहुत सारे मतलब बेनिफिट्स है हमारे को, बहुत सारे लाभ हैं होप से। होप क्या क्या नहीं करती, नकारात्मकता को मिटाती है, इससे ये भी लाभ है। ये क्या करती है, हमारे को उत्साह, यानी जैसे ही व्यक्ति पॉजिटिव थिंकिंग रखता है और ऐसी स्थिति में क्या होता है, मन में एक जोश आ जाता है, उत्साह आता है, एंथुसियाज्म होता है, जील होता है, और साथ ही साथ उसके चेहरे पर ग्लो आ जाता है, चमक आ जाती है, और वो होप से ही हो सकता है। इट एनलाइटन्स, और ये क्या प्रकाशित करती है, the gloomy ways of life, जीवन के अंध या अंधकार युक्त, अंधकार मीन्स इग्नोरेंस वाले, सैडनेस वाले, ऐसे जो रास्ते हैं जीवन के, उन रास्तों को प्रकाशित करने का, हमारे जीवन में अंधकार जो है उसको हटाने का, मिटाने का काम करती है hope. It makes life go on, ये होप ही है जो जीवन को आगे बढ़ने को प्रेरित करती है हमारे को, और कि हाँ आप पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, आप कार्य में लगे रहिए, आपको सफलता मिलेगी, पॉजिटिव थिंकिंग रहती है और वो होप के थ्रू ही होती है, इस कारण से, ठीक है। ये इसमें हम आगे बढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए अगला हमारा क्वेश्चन, और इसमें why does the bird fly, पक्षी क्यों उड़ते हैं? जब कवि उसमें बताता है पक्षियों को लेकर के, तो उसका भी मुख्य कारण होप तो है ही। The bird flies because of hope, because of hope in search of food for their young ones and material to build its home or nest, यानी उनका जो घोंसला होता है वो। पक्षी क्यों उड़ते हैं? The bird flies because of hope, आशा ही है जिसके कारण पक्षी उड़ते हैं। आशा उनको उड़ने के लिए प्रेरित करती है। इन सर्च ऑफ फूड, और उसका कारण है कि वो किस तलाश में जाते हैं, इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में जाते हैं। भोजन किसके लिए लाने जाते हैं? Their young ones, अपने बच्चों के लिए। एंड मटेरियल, और सामग्री की तलाश में जाते हैं, मटेरियल टू, और वो मटेरियल किसके लिए?
बिल्ड इट्स होम, अपना घर होम, और उनका घर क्या कहलाता है, नेस्ट कहलाता है, घोंसला कहलाता है। उसके निर्माण के लिए वो आगे जाते हैं, उड़ते हैं और आसान्वित होते हैं। इसी कारण से जब वापस लौटते हैं तो बिल्कुल कहीं ना कहीं उनको सफलता मिल जाती है, दाना पानी जो भी उनको मटेरियल चाहिए वो भी मिल जाता है। तो हमें भी जीवन में पॉजिटिविटी रखनी चाहिए। What does the poet say about hope? कवि है वो होप के बारे में क्या कहता है? तो उसने देखिए, the poet says that, says about the, the poet says about hope that different names are given to the hope, कि आशा को अलग-अलग बाय डिफरेंट पीपल, विभिन्न लोगों द्वारा विभिन्न नाम, विभिन्न लोगों द्वारा विभिन्न नाम दिए गए हैं। And poet himself, poet himself calls it the creation of soul, the creation of soul. कवि कहता है कि लोगों ने, the poet says, the poet says about hope that, क्या कहता है कवि कि different names are given to hope, कि इस होप को अलग-अलग नाम दिए गए हैं। Different people by different people, कि अलग-अलग लोगों ने होप को अलग-अलग नाम दिए हैं। एंड पोइट ऑल्सो, पोइट ने भी इसको डिफरेंट नेम दिया है, हिमसेल्फ कॉल्स इट, और पोइट ने क्या पुकारा है इसको, द क्रिएशन ऑफ सोल, आत्मा का सृजन, आत्मा का निर्माण, एक प्रकार से आत्मसृजन। तो आत्मा का सृजन इसलिए क्योंकि सोल जो हमारी है, देखिए होप का जुड़ाव सोल से, आत्मा से, ये एक इनर एक्शन है, अंतर्मन में, ये कहीं मिलता नहीं है कि भाई बाहर से खरीदा जाए, अंदर से इस प्रकार की अनुभूति होती है और व्यक्ति अच्छे कार्य, कोई भी कार्य करने को प्रेरित होता है, उसको मोटिवेशन मिलता है और वो होप के माध्यम से होता है और उसी को होप कहा जाता है, जो कि जीवन को आगे बढ़ने को, प्रेरित करने को, चलने को एक प्रकार से हमारे को कहती है। ठीक है, नेक्स्ट में हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखिए, when does hope become stronger? आशा बलवती कब होती है, अधिक मजबूत कब होती है? तो यहां देखिए, hope डज आया तो बिकम का क्या हो जाएगा, होप बिकम्स, ये डज है इसलिए ये जो फर्स्ट फॉर्म है तो वो उसमें बन जाएगी first form plus S I S जो लगता है। The hope becomes stronger when we leap with zeal. जब हम उत्साह से एक प्रकार से जंप करते हैं, लीप यानी उछलना, जंप करना, विथ जील उत्साह से, उस समय और बलवती होती है और मजबूत होती है। आपके मन में जैसे ही जील जेस्ट एक प्रकार से उत्साह आएगा, एंथुजियाज्म आएगा उसी समय, और साथ ही साथ zeal and glow on face and glow, और चेहरे पे जैसे चमक होती है ना, उस समय पॉजिटिव थिंकिंग आती है, पॉजिटिविटी आती है, और साथ ही साथ मन में उमंग, तो उससे क्या है, व्यक्ति आशावान होता है, और आशावान व्यक्ति है तो वो अच्छा काम करता है, आगे बढ़ता है, अपने प्लानिंग आदि बना करके चल पड़ता है। वही वही होना चाहिए। और तो इसलिए जीवन में हमेशा होप रखनी चाहिए। और स्टूडेंट लाइफ तो बिल्कुल शुरुआती है आपकी, ठीक है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए जीवन तो बहुत लंबा है अभी, और उसमें आपको पॉजिटिव थिंकिंग के साथ होप रखते हुए आगे बढ़ते रहना है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो है उसको लेकर के, Why is hope the prime excellence? Hope को सर्वश्रेष्ठता, प्राइम एक्सीलेंस क्यों कहा गया है? एक प्रकार से सर्वोत्कृष्टता, उत्कृष्टता इसको क्यों कहा गया है? एक गुड कॉज किस लिए कहा गया है? तो उसमें देखिए, the hope is called the prime excellence because it is the initial stage since the day one is born. क्योंकि सबसे प्राथमिकता, सर्वोत्कृष्टता, उत्कृष्टता का भाव इसलिए दिया है क्योंकि जिस दिन Hope is called prime excellence, कि होप को प्राइम एक्सीलेंस कहा गया है because, क्योंकि it is the initial stage. Initial stage कौन सी होती है? सबसे शुरुआती, जब उसका एक प्रकार से प्रस्फुटन हुआ। Since the day one is born, जिस दिन बालक का, बालिका का जो भी जन्म हुआ उस दिन से ही जीवन में होप का कार्य शुरू हो जाता है। और होप उससे पहले भी हमने जब बच्चा गर्भ में था तो उस समय भी पेरेंट्स ने होप रखी थी जो भी, तो तभी से इसका कार्य शुरू हो जाता है, इसलिए इसको प्राइम एक्सीलेंस बोला गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये इसको जो भी इससे बनते हैं सवाल पोएम से, हमने लगभग सभी को टच किया है। और ध्यान विशेष रूप से ये अपने को रखना है, do, did, does, जिसको लेकर के हमने पहले भी बात कही है। और टेंस का ध्यान रखना है, कौन से टेंस में प्रश्न पूछा गया उत्तर उसी में दें। मेन यही बातें होती है। कैपिटल लेटर का ध्यान रखना है कि जब आंसर आप देते हैं, जब भी हम उत्तर देते हैं ऐसी स्थिति में, उस समय सबसे जो पहला अक्षर जो भी शुरू करते हैं शब्द वर्ड, तो उस समय वो कैपिटल में हो। अच्छा, नाम कहीं भी आए, चाहे शुरू में आए, बीच में आए, लास्ट में आए, नाम जो भी होगा तो उस नेम में तो, अ, कैपिटल लेटर से ही शुरुआत होती है। इसका विशेष ध्यान रखना होता है। कोमा, फुल स्टॉप, ये छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन छोटी-छोटी चीज़ों से, इन बातों से ही यदि आधा आधा नंबर कटता है तो अपने 28 से 30 सवाल आते हैं तो उसमें भी जनरली कितने नंबर, बहुत नंबर कट जाते हैं। तो हमें हर चीज़ का ध्यान रखना है विशेष रूप से। आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको लेकर के देखते हैं। देखिए यहाँ पे स्टेंजा पहले आपको बता दिया गया कि किस प्रकार से स्टेंजा आते हैं। एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन जो पहले हमने पढ़े वो डायरेक्ट क्वेश्चन के थ्रू इस टाइप से आते हैं, और फिर आता है स्टेंजा। स्टेंजा में रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट नहीं पूछते, ये विशेष ध्यान दें। जैसा आपने 10th में पढ़ा था और 10वीं क्लास में उस समय तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आपको उसमें सब कुछ देना होता था। इसमें क्या होता है, स्टेंजा देती हैं और स्टेंजा से रिलेटेड 2 या 3 प्रश्न पूछते हैं। देखिए स्टेंजा क्या दिया है। फर्स्ट स्टेंजा जो है इसमें hope is given different names, hope is given different names, some call it expectation, कुछ उसको एक्सपेक्टेशन बोलते हैं, other term it future relevance, some others think it a measure of benefaction. ये स्टेंजा दिया है जिसको हमने पहले पढ़ा। अब इसको लेकर के जो भी क्वेश्चन पुट अप किए हैं उसका we will discuss here related to the question. देखिए, what do some people call hope, कुछ लोगों ने होप को क्या कहा है। तो देखिए, some people call hope expectation, future relevance and a measure of benefaction. They have given it different names. लोगों ने क्या किया है, किसी ने इसको एक्सपेक्टेशन, किसी ने तो इसको है वो एक्सपेक्टेशन नाम से पुकारा है, एक्सपेक्टेशन कहा है। किसी ने इसको किस नाम से पुकारा है, देखिए फ्यूचर रेलेवेंस कहा है, फ्यूचर रेलेवेंस। और कुछ ने इसको मेजर ऑफ बेनिफिक्शन कहा है, और अलग-अलग मतलब डिफरेंट नेम इसको दिए गए हैं, अलग-अलग नाम दिए हैं। तो ये है होप को जो भी इससे रिलेटेड जो पहला प्रश्न है उसका उत्तर इस प्रकार से हुआ। सेकंड is, देखिए दूसरे में क्या कहा गया है, इधर ध्यान दें। Find word from the extract, कि जो भी स्टेंजा दिया है इसमें से वो वर्ड ढूंढिए, शब्द ढूंढिए जिसका अर्थ है अ गुड कॉज। यहाँ पे दिया गया है अ गुड कॉज, जिसको उपकार कहते हैं, हम कहते हैं उपकार, परहित, परोपकार। तो उसके लिए यहाँ पे शब्द क्या है, hope is given different names, some call it expectation, तो उम्मीद हो गया। टर्म कहते हैं, फ्यूचर रेलेवेंस भविष्य की प्रासंगिकता हो गया, और अदर्स दूसरे थिंग्स होते हैं, मेशर एक प्रकार से मापक, और बेनिफिक्शन यानी उपकार। तो यहाँ पे शब्द क्या आएगा, बेनिफिक्शन। Very good. देखिए कई है वो अच्छा भी, अ, अच्छी तरीके से ध्यान देते हैं तो उत्तर भी आराम से बता देते हैं, ये अच्छी बात है। तो पॉजिटिव अप्रोच के साथ आगे बढ़ें। ये स्टेंजा से रिलेटेड दो या तीन जो सवाल होते हैं उसमें हमने ये पढ़ा, आगे लेते हैं। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन क्या है, next question is also related to stanza. यहाँ पे स्टेंजा और है, उसमें देखें ये दोनों स्टेंजा दिए काफी इंपॉर्टेंट है, जरूर इसको पढ़ें। Hope makes life go on. Life is a derivative, life is a derivative of the function called hope. Hope is the prime excellence. Hope क्या है? प्राइम एक्सीलेंस है। होप को है वो प्राइम एक्सीलेंस बोला गया है। Right from the day one is born, right from the day one is born, कि जिस दिन से जन्म होता है उसी दिन से होप का है वो रोल शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे hope makes life go on, उसको लेकर के बात कही है, और डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन। अब प्रश्न क्या पूछा है, what is the importance of hope in life, जीवन में आशा का क्या महत्व है। तो आशा क्या करती है, the importance of hope, of यानी उसको ऑफ बोलते हैं, of hope in life is that it makes life go on. आशा का मुख्य कार्य क्या है कि जीवन को चलते रहने, जारी रहने, उसको आगे चलने के लिए प्रेरित करने का, मोटिवेशन देने का काम करती है होप। इसलिए इसको होप को है वो ये नाम दिया गया कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है, महत्व क्या है जीवन में, कि ये हमारे जीवन को, लाइफ को क्या करती है, आगे चलते रहने को मजबूर करती, कहने का अर्थ प्रेरित करती है, लाइफ गो ऑन, जीवन को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। नेक्स्ट में हम आगे बढ़ते हैं और अपना जो आंसर है उसको और भी किस प्रकार से देना है देखें कि find word from the extract which means, वो शब्द ढूंढिए जिसका अर्थ है। क्या पूछा है अर्थ, तो उसके लिए वर्ड पूछा है, यहाँ पे वर्ड दिया हुआ है ग्रेटनेस। तो आप ढूंढिए इस एक्सट्रैक्ट में कि ऐसा कौन सा शब्द है जिसका अर्थ है ग्रेटनेस, महानता, सर्वश्रेष्ठता, उत्कृष्टता, बड़प्पन एक प्रकार से। तो होप आशा मेक्स बनाती है डेरिवेटिव व्युत्पन्न, उससे उत्पन्न, डिराइव्ड फ्रॉम, फंक्शन कार्य हो गया। और होप आशा वापस प्राइम एक्सीलेंस, प्राथमिक सर्व, प्राइम होता है मुख्य, मेन, और एक्सीलेंस हो गया सर्वश्रेष्ठता, उत्कृष्टता का भाव। इसलिए यहाँ पे ग्रेटनेस मीन्स क्या हो जाएगा, एक्सीलेंस, सर्वश्रेष्ठता, उत्कृष्टता का भाव हो गया। ठीक है, इस प्रकार से ये हमारे सेकंड स्टेंजा भी हो गया। काफी सवाल किए इससे रिलेटेड और इसमें आपको मिल जाएंगे जो भी आप इसकी तैयारी आपकी है अच्छी, मैं होप करता हूं और आपको बहुत अच्छे प्रकार से ये दावे के साथ कहता हूं कि इसमें जितने भी क्वेश्चन बनते हैं जनरली उसको हमने टच किया है और आपका उत्तर भी बहुत ही परफेक्ट जाएगा, तैयारी आपकी बहुत सुप्रीम होगी और इसी प्रकार से आप जुड़े रहिए।
और प्रश्नों के उत्तर जो है उनको याद करने का प्रयास कीजिए। अभी से आप तैयारी रखें, क्योंकि समय बीतता जा रहा है। Time and tide wait for none. समय और ज्वार किसी का इंतजार करते नहीं है, और समय बीत गया उसके बाद में फिर हम हड़बड़ाहट में फिर प्लान बनाते हैं, तब तक तो कुछ नहीं हो सकता। इसलिए हम क्या अभी एडवांस में हैं, काफ़ी आगे हैं। ये apex classes उसके लिए आपके लिए बहुत कुछ लेकर आया है और आपको हमेशा सबसे विश्वसनीय, सबसे आगे जो कहा है उस पर खरा उतर खरा उतरा है, आगे भी उतरता रहेगा इसी प्रकार से। और अब बात आती है हमेशा के जो वर्ड्स को लेकर के, उसमें मैं सामान्य सी बात है। एक तो फर्स्ट क्वेश्चन इज, एक तो ट्वेल्थ यानी जो बारहवीं होती है, बारहवीं क्लास हम हैं, इसलिए उसको किस प्रकार से बोलते लिखते हैं, English में आपको लिखना है ट्वेल्थ के लिए। दूसरा है आपके लिए एडवाइस, एडवाइस जो बोलते हैं उसके लिए आपको वर्ड लिखना है, English में आपको बताना है, स्पेलिंग लिखनी है। ये तो हो गया, एक तो हो गया ट्वेल्थ, दूसरा हो गया एडवाइस। और नेक्स्ट में जो है English के लिए दे रहा हूँ, फर्स्ट इज, या मैं स्पेलिंग लिख करके रखूँगा, आप उसको हिंदी में उसको बताएंगे कि इस चीज़ को क्या कहते हैं, उसको लेकर के। एक तो अनुशासन, दूसरा हो गया साहित्य। एक तो शब्द है अनुशासन, दूसरा है साहित्य, इसको English में क्या कहते हैं उसको लेकर के आपको बताना है। और इधर यहाँ पे आपको स्पेलिंग लिखनी है ट्वेल्थ की, और इधर एडवाइस जो है उसको लिखना है, ठीक है। अब ये जो दो है इसको इस प्रकार से आप बताएंगे कि किस प्रकार से। और वर्ड जो है इसमें देखिए दो तीन और भी शब्द आपको बताता हूं। एक तो अपने जो भी जो भी ये वर्ड्स होंगे ये सिलेबस से संबंधित होंगे, जितने भी अपनी जो बुक है, दोनों बुक है उससे रिलेटेड ही होंगे। आउट ऑफ सिलेबस हम इसमें बात नहीं करेंगे, तो क्योंकि ये ऐसे शब्द है जो आपके काम आए आगे, उसको लेकर के हम चर्चा करेंगे। तो एक तो देखें आप उसमें जिस प्रकार से एक शब्द है टी आर वाई, ठीक है, टी आर वाई, और दूसरा जो शब्द है आपके लिए मैं नेक्स्ट में दे रहा हूं प्राइज। ट्वेल्थ की आपको स्पेलिंग बतानी है, एडवाइस की भी। इधर ट्राई और प्राइज दो शब्द दिए हैं, इसके बारे में बोलेंगे, बताएंगे। अनुशासन को क्या कहते हैं और साहित्य को क्या कहते हैं उसको लेकर के ये आप उसमें मेंशन करें जब भी आप। और आशा है कि आप बहुत इसके माध्यम से लाभ उठा रहे होंगे। अपने जो भी साथी है, आपके मित्र है, रिलेटिव्स है, क्योंकि बहुत ही शानदार ये कार्य, अपना कार्य चल रहा है। नोट्स भी आपको मिलेंगे पीडीएफ आदि के माध्यम से सब कुछ, और वो भी सुप्रीमली बहुत ही अच्छी टीम के द्वारा तैयार किए हुए सब चीज़ें आपको मिलेगी। और शुरुआती दौर है इसलिए सब कुछ आप उसमें इससे जुड़े रहिए, और उसको आपने सब्सक्राइब किया है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, और जो ऐप है उसको भी आप डाउनलोड करें, ठीक है। तो ये थी पोइम, पोइम से रिलेटेड हमारे प्रश्नोत्तर थे। The hope. नेक्स्ट में जो हम टॉपिक है हमारा जो राइटिंग स्किल्स है उसको लेकर के लेंगे, और आप उससे उसको बिल्कुल मिस भी नहीं करें, क्योंकि वो जब तक पूरा टच में नहीं रहेंगे वो उसमें आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए तो हमारा पूरा प्रयास है कि आप जिससे चैनल से इससे जुड़े हुए हैं वो सबसे विश्वसनीय, सबसे आगे apex classes. आपका बहुत बहुत आभार। See you tomorrow.
Subscribe करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.